हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. बहुत सारे जो लेडीज़ हैं जो कि मेरे चैनल से जुड़ी हुई हैं या फिर उनके हस्बैंड्स, उनके हमेशा ये सवाल होते हैं कि मैडम मुझे ये सारे सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, क्या ये प्रेगनेंसी के साइन हो सकते हैं, हमें प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना चाहिए, कितने टाइम के बाद करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को तो वेट होता नहीं है, ऑब्वियस सी बात है, कब करना चाहिए ताकि एक्यूरेसी आए। तो उसके लिए मैं आज इस कंप्लीट वीडियो को मैं बनाया है मैंने और आपके लिए समझाने की कोशिश किया है कि आपको कब टेस्ट करना चाहिए ताकि आपकी जो प्रेगनेंसी के टेस्ट है वो एक्यूरेटली आए। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आप प्रेग्नेंट होते हो लेकिन आपने बहुत अर्ली अगर टेस्ट कर लिया तो सिंगल लाइन आएगी तो आप हताश हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं और बाद में पता चलता है कि आपने प्रेगनेंसी conceive कर ली थी। तो ये कैसे एक्यूरेटली भी आपको पता चल जाएगा और डबल लाइन भी आ जाएगी, आपको कैसे पता चलेगा? तो देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि सब लेडीज़ के अलग अलग साइकिल होते हैं। किसी की शॉर्ट साइकिल होती है लाइक 25 दिन 26 दिन वाली साइकिल होती है, किसी की नॉर्मल होती है यानी 28 से 30 दिन वाली साइकिल होती है, किसी की लॉन्ग ड्यूरेशन वाली साइकिल होती है लाइक 35-40 दिन वाली होती है, और कुछ लेडीज़ के इरेगुलर पीरियड होते हैं, मतलब कभी जल्दी आ जाता है कभी लेट से आ जाता है। तो इन सारी लेडीज़ में ओव्यूलेशन भी देर से होगा, क्योंकि ओव्यूलेशन देर से होगा, उनकी पीरियड साइकिल के हिसाब से ओव्यूलेशन चलती है, यानी कि उनके शरीर से मैच्योर जो एग होता है, जो अंडा होता है, वो रिलीज होता है, तो उसके बाद ही आपकी प्रेगनेंसी रुकती है। अगर उसका हेल्दी स्पर्म के साथ फर्टिलाइजेशन हो जाए, इम्प्लांटेशन हो जाए यूटेरस की वॉल पे, उसके बाद से आपके प्रेगनेंसी के हार्मोन शुरू हो जाते हैं दौड़ना, उसके बाद आपकी प्रेगनेंसी conceive हो जाती है। लेकिन बहुत सारे ऐसी लेडीज़ हैं उनको पता ही नहीं चलता है कि प्रेगनेंसी का जो टेस्ट है वो कब करें। तो डिपेंडिंग अपॉन सबके ओव्यूलेशन अलग अलग होते हैं, तो उनको टेस्ट भी वो अगर पहले करेंगी, मान लीजिए कि सपोज that उनकी लॉन्ग साइकिल है और अगर उन्होंने टेस्ट किट पे पहले ही देख लिया तो कहाँ से आएगा यार, कहाँ से डबल लाइन आएगा, सिंगल लाइन आएगा। तो इसीलिए एक्यूरेसी जानने के लिए सबसे पहले आपको ओव्यूलेशन अपना ट्रैक करना है। ओव्यूलेशन को कैसे ट्रैक करेंगे, अनियमित ओव्यूलेशन में भी कैसे ट्रैक करेंगे, दोनों तीनों वीडियोस के लिंक्स मैं यहाँ ऊपर आई बटन पे दे दूंगी, तो इस वीडियो के बाद उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, ये वीडियो स्किप मत करिए, समझ में आ जाएगी आपको सारी बातें। तो आपको ओव्यूलेशन अगर आपको पता चल गया और डेफिनेटली उसके एक हफ्ते के बाद इम्प्लांटेशन हो जाता है, तो आपका इम्प्लांटेशन होने के बाद से बीटा एचसीजी की जो वैल्यू है वो बढ़ना शुरू हो जाती है, और यही बीटा एचसीजी ही आपके जो होम प्रेगनेंसी टेस्ट किट अगर आप यूज़ करते हैं वही डिटेक्शन का काम करती है, वही मेन कंपोनेंट होता है जिससे कि आपको एक मतलब परफेक्ट आप बता सकते हैं कि ये आपकी प्रेगनेंसी conceive हो गई है।
तो अब जो बीटा एचसीजी है वो जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उनकी 25 के बाद से अगर जो वैल्यूज़ होती है तो उसके बाद ऐसा माना जाता है कि अगर 25 या उससे ज़्यादा वैल्यू है that means कि वो प्रेग्नेंट है। तो अगर उनकी शॉर्ट साइकिल है, मान लीजिए कि 25 दिन 26 दिन वाली अगर शॉर्ट साइकिल है, तो पीरियड जैसे ही उनका ओवर हो जाता है, मे बी 4 दिन 5 दिन के बाद, उसके 2-3 दिन के बाद से ही उनका ओवल्यूशन हो जाता है। तो वो अगर उनके जो पीरियड का जो डेट है उसके 2-3 दिन के बाद ही अगर वो प्रेगनेंसी टेस्ट किट पे देखती हैं तो डबल लाइन आएगी और एक्यूरेट आएगा। तो इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है, उनको प्रेगनें उनकी जो भी पीरियड की जो डेट है उसके 2-3 दिन के बाद ही उनको टेस्ट कर लेना चाहिए और टेस्ट में उनको 2 लाइन आएगी, दैट मीन्स कि this is a confirmation. Normal cycle की अगर मैं बात करूं, जिनकी 28 से 30 दिन की साइकिल है, तो उनका ओवल्यूशन जनरली देखा जाता है कि 13, 14, 15वें दिन तक हो जाता है। तो ओवल्यूशन के बाद से जो इम्प्लांटेशन होता है वो एक हफ्ते के बाद होता है और उनको टेस्ट करना चाहिए उनके पीरियड मिस होने के 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन के बाद। ये कंप्लीट जो ड्यूरेशन है, इस समय अगर आप टेस्ट किट पे टेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपके 2 लाइन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन अगर उससे पहले करिएगा तो निगेटिव आएगी और आप हताश हो जाइएगा। तो आपको अपने ओवल्यूशन के अनुसार ही आपको टेस्ट किट भी उसी हिसाब से देखना है। और मान लीजिए कि अगर आपकी लॉन्ग साइकिल है, 35-40 दिन वाली आती है, तो आपको जिस दिन आपका पीरियड मिस हुआ उसके 10 दिन के बाद, 12 दिन के बाद आप आराम से टेस्ट करिए। टेस्ट में डेफिनेटली 2 लाइन आएगा। अगर आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है तो सिंगल लाइन नहीं आएगा, आपको बिल्कुल भी टेंशन होने की ज़रूरत नहीं है। अगर उसके पहले टेस्ट करते हैं तो मे बी आपकी सिंगल लाइन आ जाए, क्योंकि उस समय तक आपका इम्प्लांटेशन हुआ ही नहीं होता है। इम्प्लांटेशन नहीं होगा तो आपकी जो बीटा एचसीजी है वो कैसे बनेगी, क्योंकि जब तक कि भ्रूण आपके गर्भाशय में ना चिपक जाए तब से आपकी प्रेगनेंसी कहाँ से कंसीव होगी। तो प्रेगनेंसी जब कंसीव होती है उसके बाद ही बीटा एचसीजी की जो वैल्यू है वो बढ़ती है। तो बीटा एचसीजी बनने दीजिए अच्छे से, तभी आपकी जो कंफर्मेशन है वो सही आती है, कंफर्म होता है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। उसके पहले टेस्ट करिएगा तो सिर्फ निराशा ही हाथ लगेगी। इसलिए विदाउट एनी आपको कुछ भी मन में आपके डाउट लिए हुए, जो जो मैंने पैरामीटर आपको बताए, 25 दिन 26 दिन वाली भी बताई, नॉर्मल भी बताई और लॉन्ग भी बताई, उस हिसाब से आप अपने टेस्ट देख लीजिए, कर लीजिए। मुझे लगता है कि जितने भी व्यूवर्स के जो कमेंट आ रहे हैं, मुझे लगता है कि आपकी कमेंट आपने किया और उसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाए और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, मैं आशा करती हूँ। तो इसे लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। व्हाट्सएप पे करिए, फेसबुक पे करिए या किसी को बोल के भी कर दीजिए कि ट्विंस my world देखो, और साथ ही साथ मैडम का एक और चैनल है ट्विंस my world केयर, वो भी देख लो। तो बस शेयर करने की नीयत होनी चाहिए, कैसे भी शेयर करिए, करिए ज़रूर करिए। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कर दीजिएगा और साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर दीजिए। Thank you so much for watching twins my world.